हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में मैंने जैसे पहले बताया था, रिक्रूटमेंट आनी शुरू हो चुकी है। ऐसे में कोई भी जिला आपसे छूट ना जाए। हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट है, आप अपने ज़िले का नाम राज्य के साथ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। आपके राज्य से जैसे ही, आपके डिस्ट्रिक्ट से जैसे ही ज़िले से रिक्रूटमेंट आती है, मैं अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा। आप लिखते हो अपने ज़िले का नाम, मैं उसे डायरी में नोट करता हूं और फिर उस ज़िले की वेबसाइट को जाकर मैं चेक करता हूं और आपके लिए रिक्रूटमेंट की वीडियो बनाकर लाता हूं। सबसे पहले मैं बता दूं, यहां से आपको दिख रहा होगा आवेदन पत्र का प्रारूप। अब मैं आवेदन पत्र जो यह है भरने के लिए नहीं सिखाने वाला हूं, लेकिन कुछ ज़रूरी जानकारी इसमें दी गई थी, इसलिए मैं आपको बता देता हूं। देखिए, कभी-कभी क्या होता है ना कि आपके मैट्रिक और जो इंटरमीडिएट हो या फिर ग्रेजुएशन हो, उसके सर्टिफिकेट में ना कभी पापा का नाम या फिर हस्बैंड का नाम या फिर आपके नाम में या डेट ऑफ बर्थ में थोड़ी सी गड़बड़ी हो जाती है। तो ऐसे में क्या करना है, आपको सिर्फ अपने मैट्रिक या फिर हाई स्कूल के अकॉर्डिंग ही आपको जाना है। हाई स्कूल यानी कि मैट्रिकुलेशन या फिर टेंथ के सर्टिफिकेट में जो डेटा लिखा हुआ है, जैसा आपका नाम है, जिस स्पेलिंग के साथ, उसी स्पेलिंग के साथ आपको आगे बढ़ना है, डेट ऑफ बर्थ के साथ आपको आगे बढ़ना है। और ओवर राइटिंग हो जाए तो फिर से प्रिंट आउट करा लीजिए, क्योंकि ये एक ही पेज का है और इसी में आपको सारी बातें भरकर लिखनी है, कुछ भी एक्स्ट्रा इसमें नहीं मांगा गया है। तो कभी भी ओवर राइटिंग नहीं करें। यहाँ पे देखिए, ओवर राइटिंग और कटिंग मान्य नहीं होगी, इसलिए मैंने आपको ये पहले बता दिया ताकि। और हाँ, एक और बात, पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, कहीं हाथ पैर मारने की ज़रूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में खोलिएगा, वहाँ पे आपको टी डॉट एम ई और MITHUN SINGH के नाम से वो जो लिंक दिखेगा वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो, या फिर टेलीग्राम चैनल का जो स्क्रीनशॉट है मैं यहाँ लगा देता हूँ और यूजर आईडी के साथ, ताकि आप वहाँ से जा सको, या फिर गूगल लेंस से आप जो है टेलीग्राम चैनल को खोज पाओ। तो मैं यहाँ से आपको जब वीडियो एडिट करूँगा, यहाँ पे आपको सारी जानकारियाँ आपके स्क्रीन पे दिख जाएगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से जो रिक्रूटमेंट आई है, किस किस सब्जेक्ट की आई है उसे देख लेते हैं। इंग्लिश शिक्षिका की रिक्रूटमेंट है, गणित, Urdu, computer, scout guide and और कला शिक्षिका की रिक्रूटमेंट आई हुई है, चौकीदार और योग सॉरी ये योग क्या होता है, योग शिक्षक की रिक्रूटमेंट आई हुई है। अब आप पूछोगे क्वालिफिकेशन क्या चाहिए होगी, तो यहाँ से आप देख लो, ग्रेजुएशन होना अनिवार्य है, बीएड होना अनिवार्य है, साथ में टैट, कोई भी टैट की परीक्षा अगर आपने पास कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर पाओगे। यानी कि अगर आपने सी टेट पास कर रखा है आप एलिजिबल हो जाते हो, यूपी टेट, मध्य प्रदेश टेट, कोई भी टेट अगर आपने क्वालिफाई कर रखा है आप एलिजिबल हो जाते हो। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। सैलरी के बारे में बता दूं, बस बाईस हज़ार रुपये आपको पर मंथ यहाँ पे दिया जाएगा। मिनिमम एज 25 है, अगर आपकी एज 25 से कम है गड़बड़ हो जाएगी बातें, और मैक्सिमम जो है वो एज 55 रखी गई है। तो ये सारे क्राइटेरिया को अगर आप देख लो उसके बाद ही आप अप्लाई करना। अब देखिए कुछ नियमों को देख लेते हैं। एक्चुअली यहाँ पे सारे नियम दे, नियम को जो है यहाँ पे दे दिया गया है। देखिए, आठवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है क्रम संख्या आठ के लिए। रसोईया, चौकीदार वगैरह की बात की जा रही है यहाँ पे। ग्यारह महीने उनतीस दिनों के लिए ही आपको ये रखेंगे, उसके बाद अगले साल अगर इनको मन किया तो आपको ये रख लेंगे। देखिए, आवेदन पत्र पर आवेदित पद का विषय सहित अगर आप जैसे टीजीटी इंग्लिश के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ऊपर में आप लिख दोगे टीजीटी इंग्लिश, और लाल पेन से लिखना अनिवार्य है, और लिफाफे के ऊपर स्केच पेन से अवश्य लिखा जाए, अदरवाइज निरस्त कर दिया जाएगा। तो इन चीज़ों को देख लीजिएगा आप, सारी चीज़ों को लिखना बहुत ज़रूरी है। लाल पेन और इन्होंने लिफाफे के ऊपर जो है स्केच पेन से लिखना अनिवार्य कर दिया है ताकि इनको दूर से दिख जाए कि किस पोस्ट के लिए ये एप्लीकेशन आया हुआ है। डाक टिकट की बात की जाए तो सत्ताईस सत्ताईस रुपये का दो डाक टिकट दो लिफाफे में आपको भेज देना है। देखिए ये स्पष्ट लिखा हुआ है दो लिफाफा, देख सकते हो आप, रूल नंबर ट्वेंटी वन पढ़ लीजिए, दो लिफाफे पर तो दोनों में सत्ताईस सत्ताईस रुपये जो है लिख देना है आपको। और जो आपका चरित्र प्रमाण पत्र है, आवासीय प्रमाण पत्र है, ये सारे बना लीजिएगा। और वहाँ पे आपको सेल्फ अटेस्टेड लिखना है। किसी भी जब आप सर्टिफिकेट लेते हो या फिर मार्कशीट लेते हो, सेल्फ अटेस्टेड आप लिख लेना पूरा, उसके बाद लाइन दे देना, फिर आप अपने सिग्नेचर कर सकते हो, आपका जो भी सिग्नेचर है, और डेट आप मेंशन कर देना, तो आपका काम बन जाएगा। और कुछ ज़रूरी जानकारी मुझसे छूट रही है क्या, मैं देख लेता हूँ। और बाय the way, कोई भी जानकारी अगर आपको समझ में नहीं आए हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। हमारे परिवार में इतने लोग हैं और एक दूसरे की मदद इतनी करते हैं, आप कमेंट कीजिएगा, कोई ना कोई आपकी जो है क्वेश्चन को रिप्लाई ज़रूर कर देगा। अगर कोई नहीं करता है तो मैं तो हूँ ही खड़ा, मैं रिप्लाई कर दूंगा। बाय the way, ये जो रिक्रूटमेंट आई है वो कहाँ से आई है मैं आपको बता दूं। देखिए ये आई हुई है जिला कार्यालय बेसिक बेसिक शिक्षा अधिकारी मेरठ से। अब आप बोलोगे ये तो कुछ सुना सुना नहीं लग रहा है, अंतिम तिथि तीस तीन है, तो ये वेबसाइट पे अवेलेबल हो चुकी है। पहले ये वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं थी और उसका जो प्रिंट था वो बहुत ही गंदा था, इसलिए मैंने ये फिर से जो है आपको जानकारी दे दी है। तो जल्द से जल्द आप अप्लाई कर सकते हो और हाथों हाथ जो है लिफाफा आप अंदर में देकर हाथों हाथ अप्लाई कर सकते हो। यानी कि ये कहाँ से रिक्रूटमेंट आई है, कस्तूरबा गांधी मेरठ से ये रिक्रूटमेंट आई है। अन्य जिलों की रिक्रूटमेंट की अपडेट जल्द ही ला दूंगा। वाराणसी, मुजफ्फरनगर, बदायूं, ये सब जिले मैंने अपडेट कर लिए हैं। नीचे प्लेलिस्ट है, वीडियो जाकर देख लीजिए, काम आपका बन जाएगा। कमेंट सेक्शन में लिंक मैंने दे रखा है किस किस जिले की रिक्रूटमेंट फिलहाल आ चुकी है। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.